Good afternoon to all of you, welcome to wifi studio channel. आप सभी का स्वागत है और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी यहाँ पे अच्छे होंगे, बहुत ही बढ़िया होंगे, शानदार तरीके से होंगे। चलिए तो क्लास को हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। और अगर मेरी वॉइस और मेरा वीडियो आप लोग को दिखाई दे रहा है तो जल्दी से एक बार इस सेशन को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए जल्दी से। और साथ में मैं आप लोग को बता दूं कि जो मेरा दूसरा चैनल है जिसका नाम है साइंस हेवन, उसको भी जरूर सब्सक्राइब करिए आप सभी। और प्रिंस नमस्ते, रोहित, विमल नमस्ते, लोकेश नमस्ते बेटा। और क्लास को हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग मुझसे जुड़ करके और पढ़ना चाहते हैं तो आप सभी अनअकैडमी लर्निंग ऐप को अभी तुरंत डाउनलोड कर लीजिए। इस टाइम पे मेरी जो क्लास है वह चल रही है रेलवे कैटेगरी में, बहुत ही जल्दी एस एस सी कैटेगरी में भी मेरी क्लास स्टार्ट होने वाली है। और जो मेरा कोड है वो है अमृता एस, जिसका यूज करने से आप लोग को टेन परसेंट का डिस्काउंट यहाँ पर मिल जाता है। और साथ में मैं बता दूं कि कोई भी कोर्स अगर आप खरीदते हैं, कोई भी टीचर से अगर आप पढ़ते हैं, आप इस कोड को जरूर वहां पर यूज करिए, ठीक है। श्रीकांत, गोपाल, अंजलि, सभी को नमस्ते। और इस टाइम पर एस एस सी के लिए, बैंकिंग के लिए और साथ में रेलवे के लिए बहुत ही शानदार सब्सक्रिप्शंस हैं, तो आप अपनी सुविधा अनुसार सब्सक्रिप्शंस ले सकते हैं। पर हमेशा ध्यान रखना, कोड आपको अमृता एस ही यूज यहाँ पर करना है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है, जो आपके लिए सबसे बढ़िया चीज़ है, वो ये है कि हर संडे क्या होगा, यहाँ पर स्कॉलरशिप प्रोग्राम टेस्ट होता है। एक करोड़ रुपीस तक का यहाँ पर स्कॉलरशिप पुलिंग की जाती है। उसके लिए आपको क्या करना होता है, रजिस्ट्रेशन करना होता है, फ्री रजिस्ट्रेशन हो जाता है। अमृता एस कोड का अगर आप यूज़ करेंगे फ्री रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। और काफ़ी बच्चे कहते हैं कि मैम हमें इंग्लिश में बहुत प्रॉब्लम होती है, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों के लिए हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही यह टेस्ट यहाँ पर होगा। और आप देख सकते हैं आप यहाँ पर कि एक से तीन रैंक, चार से दस, ग्यारह से पचास और इक्यावन से लेकर पाँच सौ तक के बीच में अगर रैंक आती है आपकी, तो आप लोगों को बहुत ही शानदार तरीके से गिफ्ट और प्राइजेस भी मिल रहे हैं। तो जल्दी से आप लोग क्या करेंगे, संडे को बारह बजे एनरोलमेंट जरूर कर देंगे। तो चलिए अब हम जल्दी से इस क्लास को यहाँ पर आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि आज कौन कौन से शानदार क्वेश्चंस हैं और आप कितना यहाँ पर आंसर कर पाते हैं। चलिए जल्दी से आ जाइए। तो सबसे पहले यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन लिखा है वो है the metal which react most violently with cold water is। चलो चलिए आंसर करेंगे यहाँ पर कौन सा आंसर आप लोगों का बिल्कुल यहाँ पे सही हो जाएगा, बताइए बच्चों। यहाँ पर अब हम बात करें तो एक ऐसे धातु के बारे में आपको बताना है जो ठंडे पानी के साथ सबसे हिंसक प्रतिक्रिया करता हुआ आप लोगों को यहाँ पर दिखाई देता है। चलो बच्चों जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर कौन सा आंसर सही हो जाएगा। वेरी गुड गोपाल। आंसर की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, वेरी गुड, तो आंसर की अगर आप यहाँ पे बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा, पोटेशियम यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो बच्चों जो पोटेशियम होता है वह वाटर के साथ बहुत ही तेजी से रिएक्शन करता हुआ यहाँ पर दिखाई देता है। कई बार यह बहुत ही वायलेंट फायर यानी कि बहुत ही ज्यादा खास तौर से हिंसक तरीके से आग लगाता हुआ भी यह यहाँ पर दिखाई देता है। ठीक है बच्चों, चलो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और जल्दी से आप लोग को यहाँ पर आंसर करना है कौन सा आंसर बिल्कुल ठीक हो जाएगा कि which of the following animals breathe through their skin and lungs. चलो जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सा जानवर अपनी त्वचा और फेफड़ों से सांस लेता हुआ आपको दिखाई देता है। और मैंने कई बार बताया है कि अगर हम यहाँ पर बात करते हैं किसके बारे में, एम्फीबिया के बारे में, तो जो भी आपके एम्फीबियंस होते हैं जैसे कि फ्रॉग, वो क्या करते हैं, जब टेडपोल होते हैं यानी कि वह लार्वल फेज में होते हैं तो उस टाइम पर वह श्वसन लेते हैं। किससे करते हैं, गिल से वह अपना रिस्पायरेशन करते हैं, गलफड़ों से अपना श्वसन करते हैं। और जब वो मैच्योर हो जाते हैं, प्रॉपर फ्रॉग बन जाते हैं, एडल्ट बन जाते हैं, तो उस टाइम पे वह अपनी त्वचा और फेफड़ों यानी अपने स्किन और लंग से ही वह क्या कर रहे हैं, श्वसन करते हुए दिखाई देते हैं। बहुत बढ़िया, ठीक है हिमानी, ओके लोकेश, ठीक है अंजलि, सौरभ, बहुत बढ़िया। सूरज का भी आंसर बहुत अच्छा है। अब हम यहाँ पर जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं कि what is the safe limit of sound level in D B for our ears, यानी कि डेसिबल में ध्वनि स्तर का जो सुरक्षित सीमा है, जो हमारे कान को किसी तरह से कोई नुकसान अब नहीं पहुंचाएगा, वह कौन सा होता है। चलो जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर कौन सा आंसर आप लोगों का बिल्कुल यहाँ पे सही हो जाएगा। तो बच्चों होता क्या है कि जो यहाँ पे आंसर है वो पहले आंसर करो आप, फिर मैं बताती हूँ। तो सबसे पहले तो साउंड की अगर आप बात करते हैं तो साउंड को किससे यहाँ पे नापा जाता है, डेसिबल से यहाँ पर नापा जाता है, ठीक है। दूसरी बात ह्यूमंस की अगर हम बात करें तो जो सबसे सेफ है वह है एक सौ बीस डेसिबल्स, ठीक है। दूसरी बात यहाँ पे कि अगर इससे ज़्यादा फ्रिक्वेंसी में, हाई फ्रिक्वेंसी में साउंड आएगा तो वो हमारे का इनर ईयर में जो हमारा टेम्पेनिक मेम्ब्रेन होता है, जो आप हमारा जो कि आपके ब्रेन तक सिग्नल को पहुंचाने का काम करता है, कान का पर्दा कहते हैं जिसे, वो पूरी तरीके से खत्म हो जाता है, खराब हो जाता है। तो इसीलिए इतना ही है। तो अगर हम हाईएस्ट देखें तो एक सौ बीस और मिनिमम अगर देखें तो बीस यानी कि बीस डेसिबल के बीच का जो ध्वनि तरंग है या जो डेसिबल है वह सबसे बेस्ट यहाँ पर होता है, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पर जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर, ठीक है। सुपरस्टार कि what is the S I unit of pressure. दबाव की अगर हम एस आई यूनिट के बारे में बात करते हैं तो दबाव की जो एस आई यूनिट है वह क्या है। नमस्ते जगदीश, और जितने भी बच्चे आए हुए हैं जल्दी से इस सेशन को लाइक कर दीजिए, ठीक है, लाइक कर दीजिए और अपने सभी दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए फटाफट से। चलो बच्चों जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर आपका फोर्थ का बिल्कुल ठीक हो जाएगा और आंसर यहाँ पे क्या होगा, ए आंसर, यानी कि जो पास्कल होगा वह बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। तो पास्कल की अगर हम बात करते हैं तो दबाव की जो एस आई यूनिट होती है वो पास्कल होती है। इसका क्या मतलब है It is equal to one newton per square metre. Hindi में अगर हम बात करें तो जो प्रति वर्ग मीटर एक न्यूटन के बराबर यहाँ पर होती है। क्लियर है बच्चों? ठीक है, चलिए तो अगर हम यहाँ पे बात करें तो ब्लेस पास्कल नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने ही सबसे पहले पास्कल के त्रिकोण और संभावक जो सिद्धांत है, जिसको हम यहाँ पर कहते हैं आ, क्या ट्रायंगल, और इसके साथ साथ प्रोबेबिलिटी थ्योरी, उन्होंने ही यहाँ पर दिया था। तो इन्हीं के इन्हीं के नाम पर ही पास्कल वर्ड यहाँ पर रखा गया है। अब हम यहाँ पर जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और जल्दी से आप लोग को यहाँ पर इसका आंसर करके बताना है। ठीक है, ठीक है हिमानी, कोई बात नहीं बेटा, ऐसा होता रहता है। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं कि कृत्रिम वर्षा को प्रेरित करने के लिए निम्न में से किसका उपयोग यहाँ पर किया जाता है। चलिए ठीक है, जल्दी से बता दीजिए यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा, बताइए। मिग ट्वेंटी नाइन फटाफट से आंसर करना है। सूरज, कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा, बताइए फटाफट से। ठीक है, तो प्यारे बच्चों अगर आप यहाँ पर बात करते हैं फिफ्थ का आंसर अगर आप यहाँ पर करते हैं तो कौन सा आंसर सही होगा, आंसर हो जाएगा डी आंसर। Very good. तो अगर हम यहाँ पे बात कर रहे हैं तो सिल्वर आयोडाइड यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यह क्या है, एक तरह का इनऑर्गेनिक कंपाउंड होता है। इसके फॉर्मूला की अगर हम बात करें तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, ए जी आई इसका फॉर्मूला यहाँ पर होता है। ठीक है, नेक्स्ट हम देखेंगे कि यह कैसा होगा, ब्राइट येलो कलर का, यानी कि एकदम यह चमकीला पीले रंग का दिखाई देता है और सॉलिड स्टेट में होता है, यानी कि ठोस अवस्था में नॉर्मली यह दिखाई देता है। इसका जो प्रयोग किया जाता है क्लाउड सीडिंग करने के लिए किया जाता है और प्राकृतिक बर्फ क्रिस्टल की तरह यह दिखाई देता है। ठीक है, अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और जल्दी से आपको सिक्स का आंसर यहाँ पर करना है। ठीक है जगदीश, बहुत बढ़िया। मैम मेरा बिहा होगा क्या, हो होगा क्या, मतलब बेटा आप पूछ रहे हो या बता रहे हो, प्लीज बताना। ठीक है, ठीक है तूफान, अच्छा नाम तो देखो तूफान। ठीक है तनु, ओके, जल्दी से आंसर कर देंगे यहाँ पर बाकी बच्चे। ठीक है छोटे लाल। तो अब है यहाँ पर the image of an object formed on the retina of the eye is. चलिए जल्दी से आंसर कर देंगे यहाँ पर, कौन सा आंसर यहाँ पर सिक्स का बिल्कुल सही हो जाएगा, बताइए फटाफट से। सिक्स का आंसर क्या हो जाएगा, आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर बच्चों, आंसर हो जाएगा सी आंसर। तो जब भी हम किसी भी ऑब्जेक्ट को देखते हैं, ठीक है, तो उस ऑब्जेक्ट की जो इमेज है, ठीक है, जो उस ऑब्जेक्ट की इमेज है, जो छवि है, वह कहाँ पर दिखाई देती है, हमारे रेटिना में दिखाई देती है। लेकिन कैसे दिखाई देती है, रियल तो होती है, वास्तविक होती है, पर इन्वर्टेड होती है, उल्टी वह हमारे रेटिना में दिखाई देती है। तो फटाफट से नोट कर लीजिए इसको यहाँ पर। ओके, तो बच्चों आपको यही यहाँ पर ध्यान में रखना है। और फिर इस इमेज को हमारा ब्रेन क्या करता है, बहुत ही अच्छे तरीके से मेजर करता है और फिर हमारे ब्रेन में यह सीधी यहाँ पर दिखाई देती है। तो इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर मूव करते हैं और जल्दी से आपको आंसर करके बताना है कि who is regarded as the father of modern chemistry. अगर हम यहाँ पर मॉडर्न केमिस्ट्री के बारे में बात करें तो मॉडर्न केमिस्ट्री का पिता यहाँ पर किसको कहा जाता है? चलो जल्दी से आंसर करेंगे। गोपाल बहुत बढ़िया, तुकिर अंसारी, श्रीकांत, सूरज बहुत बढ़िया। चलो जल्दी से बताएंगे बच्चों। अंजलि कौन सा आंसर सही हो जाएगा? लवकुश बहुत बढ़िया। आंसर की अगर आप यहाँ पे बात कर रहे हैं तो आंसर क्या हो जाएगा? बी आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, तो फटाफट से नोट कर लीजिए। तो अगर आप यहाँ पे बात करते हैं लोवेशियर के बारे में तो लोवेशियर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है बच्चों? इनका पूरा नाम क्या था? इनका पूरा नाम था एंटोनी लॉरेंट डी लेवोशियर। यह फ्रेंच केमिस्ट थे और इनको father of the modern chemistry यहाँ पर किया जाता है। इन्होंने केमिस्ट्री के साथ साथ बायोलॉजी में भी बहुत ज्यादा काम किया है। ठीक है, अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। Most abundant tissue in the body. अगर हम बात करें तो हमारी बॉडी में जो सबसे ज्यादा टिश्यू पाई जाती है वह कौन सी होती है? और मैंने कई बार यह पढ़ाया हुआ है। और आप में से कितने ऐसे बच्चे हैं, आप में से कितने ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने अभी तक साइंस हेवन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है? जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो आप देखेंगे कि अगर सेवन पी एम को अगर आप देखते हैं, क्या सेवन पी एम की अगर आप बात करते हैं तो जो सेवन पी एम है वहां पर आप लोगों की थ्योरी क्लास यहाँ पर होती है। ठीक है, क्लियर है? चलो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। और वहां पे मैंने आप लोगों को बहुत ही अच्छे से बताया हुआ है। तो प्यारे बच्चों, आंसर की अगर आप यहाँ पे बात कर रहे हैं तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? कनेक्टिव टिश्यू, संयोजी ऊतक। तो अगर आप ब्लड के बारे में बात करते हो, बोन के बारे में बात करते हो, कार्टिलेज के बारे में बात करते हो, तो ये सारे के सारे जो आपको टिश्यूज हैं जो इंपॉर्टेंट काम करते हुए दिखाई देंगे वो सभी क्या है बच्चों, आप बताएंगे कनेक्टिव टिश्यू है, यानी कि संयोजी ऊतक वह यहाँ पर है। ठीक है, कितने तरह के होते हैं टिश्यूज, एनिमल टिश्यूज? तो आपको बताना है फोर टाइप्स के एनिमल टिश्यूज होते हैं। मैंने आपको पढ़ाया हुआ है दो दिन पहले ही क्लास में कि पहला होता है यहाँ पर आपका क्या, एपिथेलियल टिश्यू, जिसको उपकला टिश्यू कहा जाता है। दूसरे नंबर पर कनेक्टिव टिश्यू पढ़ाया था मैंने आपको, जिसको संयोजी ऊतक कहा जाता है। तीसरे नंबर पर मैंने आपको पढ़ाया हुआ है मस्कुलर टिश्यू, जिसको पेशी ऊतक कहा जाता है। और फोर्थ में आपका आता है यहाँ पर नर्वस टिश्यूज, जिसको क्या कहा जाता है यहाँ पर आप बताएंगे तंत्रिका टिश्यूज, यानी तंत्रिका ऊतक उसको यहाँ पर कहा जाता है, है ना? पढ़ाया हुआ है ना? किन बच्चों ने नहीं पढ़ा है अभी तक बताइए जल्दी से, यहाँ पे किन किन बच्चों ने नहीं पढ़ा है। चलिए आगे, वेरी गुड विकास। आगे हम यहाँ पे बात करते हैं an element which is preserve under water is. अगर हम बात करें तो ऐसा कौन सा तत्व है जिसको पानी के नीचे संरक्षित रखा जाता है, पानी के अंदर संरक्षित रखा जाता है। चलिए जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर नाइन्थ का कौन सा आंसर आप लोगों का बिल्कुल सही हो जाएगा, बताइए फटाफट से।
कौन सा आंसर आप लोगों का बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा? एनटीपी, हाँ बिल्कुल होगा विकास, परेशान मत हो। चलो जल्दी से बता देना यहाँ पर आंसर की अगर आप यहाँ पे बात करते हो तो आंसर हो जाएगा व्हाइट फॉस्फोरस। क्या आंसर हो जाएगा बच्चों? व्हाइट फॉस्फोरस यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो white phosphorus undergo spontaneous combustion when expose to the air, क्योंकि जो सफेद फॉस्फोरस होता है जैसे ही हवा के संपर्क में आता है उसका दहन होने लगता है, वह जलने लग जाता है, ठीक है। तो उसको बचाने के लिए, इसी चीज से बचाने के लिए उसको हम पानी के अंदर क्या रखते हैं, सुरक्षित करके रखते हैं। ओके, चलिए अब हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। नमस्ते कौटिल्य। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पे मूव करेंगे कि the yellow colour of the urine is due to the presence of. आप सभी ने देखा होगा कि जो यूरिन होता है, मूत्र होता है, उसका उसका रंग कैसा होता है, पीले रंग का होता है, ठीक है सुनील, वेरी गुड। तो वह किसकी वजह से होता है, वह किसकी वजह से होता है? चलिए जल्दी से आंसर कर देंगे बच्चों यहाँ पर टेंथ का कौन सा आंसर आप लोगों का बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा, जल्दी से बता दीजिए, जल्दी से बता दीजिए। तो बच्चों आंसर की अगर हम यहाँ पे बात कर रहे हैं तो आंसर क्या हो जाएगा, यूरोक्रोम यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो आपको यह बताना है कि जो यूरोक्रोम होता है उसी की वजह से ही मूत्र का रंग पीला होता है, यूरिन का कलर कैसा होता है यहाँ पर पीला होता है। नहीं तो आप नॉर्मली देखें तो आप देखेंगे कि नॉर्मली यूरिन जो होता है वो लाइट येलो कलर का होता ही होता है, ठीक है। चलिए अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और जल्दी से आप लोग को यहाँ पर आंसर करके बताना है इलेवेंथ का कौन सा आंसर सही होगा। Very good Mini, very good Lavkush, Sunil, Anjali, Ketan S Yadav, Prabhakar, बहुत बढ़िया आंसर है। रचेश कुमार का आंसर भी बहुत बढ़िया है, ठीक है सुनील कौटिल्य, वेरी गुड। अब हम बात करेंगे the sudden fall in the barometric reading indicates. अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो बैरोमीटर जो होता है उसको अगर आप मेजरमेंट ले रहे हैं तो उसमें जो मेजरमेंट है उसमें जो मेजरमेंट है उसमें अचानक से गिरावट यहाँ पर आने लग जाती है, तो यह क्या संकेत यहाँ पर दिखाता है? चलिए जल्दी से आंसर कर देंगे बच्चों यहाँ पर कौन सा आंसर सही हो जाएगा। तो आप सभी को पता है कि जो बैरोमीटर होता है वह एटमॉस्फेरिक प्रेशर, वायुमंडलीय दबाव को नापने के लिए यूज किया जाता है। अगर वायुमंडलीय दबाव नाप रहे हो और अचानक से आप देख रहे हो कि वहां पर आप देख रहे हो कि जो मेजरमेंट है वो एकदम सडनली फॉल हो रहा है, एकदम गिर जा रहा है, तो आप समझ जाइए कि वहां पर क्या होने वाली है, अब वर्षा वहां पर होने वाली है। तो फटाफट से नोट कर लेंगे यहाँ पे कि बैरोमीटर जो है वो सडनली अगर देखें तो वहां पर वर्षा होने वाली है। अब नेक्स्ट जो बात मैं आपको बता दूं बच्चों कि अगर बाई चांस रेनफॉल, वर्षा आपके ऑप्शन में नहीं दिया है तो सेकेंड नंबर में आप किसके पास पहुंच जाएंगे, आप पहुंच जाएंगे स्टॉर्म के पास। कहां पर पहुंच जाएंगे? स्टॉर्म के पास, यानी कि आंधी या फिर तूफान यहाँ पर आने वाला है। क्लियर है बच्चों? तो यहाँ पर हमेशा ध्यान रखना कि जिस तरीके से यहाँ पर जो आपके ऑप्शंस हैं उस ऑप्शंस को देखते हुए ही हम यहाँ पर उसको टिक करते हैं। तो रेनफॉल के पास पहले पहुंचेंगे और अगर रेनफॉल नहीं है और बहुत तेजी से अगर नीचे गिर रहा है, अगर नॉर्मल गिर रहा है तो रेनफॉल, और अगर बहुत तेजी से अगर गिर रहा है तो फिर स्टॉर्म, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान में रखना, थोड़ा सा यहाँ पे आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अगर सडन फॉल कह रहा है, अचानक से गिर रहा है तो रेनफॉल, अगर कहेगा यहाँ पर कि डिक्लाइन कर रहा है धीरे धीरे करके तो फिर आपका क्या हो जाएगा, स्टॉर्म, ठीक है। आगे हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है आपका Newton first law of the motion give the concept of. अगर आप यहाँ पे बात करें तो जो न्यूटन है आपका, न्यूटन फर्स्ट लॉ, न्यूटन की गति का जो पहला नियम है वह क्या अवधारणा यहाँ पर देता है। चलो जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर कौन सा आंसर सही हो जाएगा। तो बच्चों आप सभी को पता है न्यूटन का फर्स्ट लॉ क्या होता है। इसका मतलब है it states that every object will remain at rest until an external force act on it. इसका मतलब क्या है कि न्यूटन का जो पहला नियम है वह क्या बताता है, वह बताता है कि प्रत्येक वस्तु तब तक आराम में रहेगी जब तक कि कोई बाहरी बल उसके ऊपर कार्य ना करे, है ना। तो यह क्या बता रहा है, जड़ता का नियम बता रहा है। क्या बता रहा है, लॉ ऑफ इनर्शिया यह बता रहा है। तो फटाफट से आप इसको यहाँ पे नोट कर लीजिए, फटाफट से नोट कर लीजिए, लॉ ऑफ the inertia, है ना, law of the inertia, right. चलो काफी फेमस क्वेश्चन है, बहुत यह क्वेश्चन यहाँ पर आता है, ठीक है। प्रभाकर, सुवेंदु दास, वेरी नमस्ते बेटा, ठीक है, क्लियर है। चलो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और जल्दी से आप लोग को आंसर करके यहाँ पर बताना है कि कौन सा आंसर आपका बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। और जितने भी बच्चे आए हुए हैं जल्दी से इस सेशन को लाइक कर दीजिए, जल्दी से सेशन को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में जो हमारा साइंस हेवन चैनल है उसको भी सब्सक्राइब कर दीजिए और डेली पढ़ने के लिए आइए, ठीक है। गोविंद बहुत बढ़िया, नमस्ते वैक्सीन बहुत बढ़िया। चलो जल्दी से आंसर करेंगे, यहाँ पर हिंदी में दिया हुआ है, चलो जल्दी से बताना है। कह रहा है यहाँ यहाँ पर कि plants growing well in in full sunlight are called. चलो जल्दी से आंसर कर देंगे, सुन मजा आ रहा है पढ़ने में, चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है। इंजीनियरिंग सॉल्यूशंस जल्दी से बताना है। ओके वेदांत कोहली, आंसर जो हो जाएगा ब्रजा का आंसर बहुत अच्छा है, ब्रजा किश सॉरी ब्रिज किशोर, ब्रिज किशोर आपका आंसर बहुत बढ़िया है। और यहाँ पर प्रियंका थोड़ा सा दिक्कत हो गया है, ठीक है, लव खुश, ठीक है। तो बच्चों आंसर की अगर हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, very good very good Lokesh, Shrikant का भी आंसर बहुत अच्छा है। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, सी आंसर। तो बच्चों फटाफट से आप यहाँ पे नोट कर लीजिए, हेलियोफाइट्स। हेलियोफाइट्स मतलब होता है कि जो सन की ओर अट्रैक्ट होते हैं, सूर्य के प्रकाश में एकदम रोशनी, सनशाइन जो कहते हैं ना सनशाइन, तो सनशाइन प्लांट्स भी इनको कह सकते हो आप कि ये बिल्कुल तेज रोशनी में यहाँ पैदा होते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर किसके बारे में, हाइड्रोफाइट्स। हाइड्रोफाइट्स मतलब क्या हो गया, जो पानी में रह रहे हैं, क्लियर है।
अब हम यहाँ पर बात करते हैं किसके बारे में, हीलियो तो हो ही गया, जीरोफाइट्स के बारे में। जीरोफाइट्स मतलब जो जहां पर पानी की कमी है वहां पर वह पैदा हो रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक बात हो रही है, एक स्पेशल नाम आ रहा है सीओफाइट्स। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कि जो सीओफाइट्स होते हैं वह किस तरह के प्लांट्स होते हैं, तो बच्चों जो सीओफाइट्स होते हैं वो शेडेड लविंग होते हैं, यानी कि उनको छांव में रहना बहुत पसंद है, जहां पर छांव होगा वहां पर वह उग जाएंगे। तो आप यहाँ पर बात करोगे कि जो हीलियोफाइट्स हैं वो तो तेज रोशनी में पैदा हो रहे हैं, लेकिन जो शियोफाइट्स हैं उनको छांव में रहना पसंद है और छांव में वह पैदा हो रहे हैं, राइट बच्चों। चलो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं कि which colour of the light has the longest wavelength. अगर हम बात करें तो प्रकाश के किस रंग में सबसे लंबी तरंग दैर्ध्य होती है, और ये तो चुटकी में बता दोगे आप, फटाफट से बताइए कौन सा आंसर सही हो जाएगा। जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर फोर्टीन्थ का कौन सा आंसर आप लोगों का बिल्कुल सही हो जाएगा, आप बताइए फटाफट से। तो प्यारे बच्चों आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा, सी आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो अगर हम यहाँ पर बात करें किसके बारे में, विबग्योर के बारे में। विबग्योर क्या है? विबग्योर मतलब यह है कि जब भी आप अपनी सनलाइट को देखते हो तो सनलाइट में आपको सेवन कलर्स दिखाई देते हैं, ठीक है। प्रिज्म से अगर आप उनको निकालो तो तो आप देखेंगे विबग्योर, तो आपका हो गया violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red colour. और रेड कलर की अगर आप बात कर रहे हैं तो उसका जो वेवलेंथ होता है वो सबसे ज्यादा लॉन्गेस्ट होता है, ठीक है, और उसका डेविएशन सबसे कम होता है। लेकिन अगर आप वायलेट के बारे में बात करें तो इसकी जो वेवलेंथ है वो सबसे कम होती है और इसीलिए यह भटक जाती है अपने मार्ग से, राइट। चले ठीक है मनीष, बहुत बढ़िया। आगे हम यहाँ पर वेरी गुड प्रद्युम्न। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। और एक चीज और मैं आप लोग को यहाँ पे बता दूं कि इसीलिए रेड कलर का यूज ना डीपर्स वगैरह में, गाड़ी में, और जैसे आप ट्रैफिक सिग्नल्स की अगर आप बात करें, उनकी अगर आप बात करें तो उन सभी में हम देखेंगे कि वहां पर भी ना रेड कलर का इसीलिए बहुत यूज किया जाता है, है ना। चलो ठीक है प्रियंका, बहुत बढ़िया। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर आपका, नेक्स्ट है यहाँ पे कि the pond of the water appears less deep because of. अगर आप यहाँ पर किसी भी पानी के एक तालाब को देखते हैं तो वह बहुत कम गहरा दिखाई दे रहा है, और ऐसा किस वजह से हो रहा है, ऐसा किस वजह से हो रहा होता है। चलो चलिए आंसर कर देना है, कौन सा आंसर सही हो जाएगा, जल्दी से बताइए कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो बच्चों आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हो तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, थर्ड आंसर, अपपरिवर्तन यानी कि रिफ्रैक्शन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। तो रिफ्रैक्शन मतलब क्या होता है बच्चों, इसका मतलब होता है जैसे कि ये हवा है, ठीक है, ये पानी है, यहाँ से कोई भी लाइट आ रही है, कोई भी बीम आ रही है, कोई भी रे आ रही है, तो क्या होता है कि जो भी वेव्स आ रही हैं या जो कुछ भी मतलब, तो वो चेंज हो जाता है, यानी कि एक मीडियम से दूसरे मीडियम जब जो पहुंचता है तो वह डाइवर्ट हो जाता है या चेंज हो जाता है। तो आप बताएंगे refraction is the change in the direction of the wave passing from one medium to another causing by its change in the speed. साथ में आप देखो तो अपवर्तन क्या है कि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में गति में परिवर्तन के कारण होने वाली जो तरंग की दिशा जब परिवर्तित हो जाती है तो उसी को क्या कहा जाता है, रिफ्रैक्शन यहाँ पर कहा जाता है। और इसी वजह से जो तालाब होता है ना, उसका जो गहरापन होता है वह कैसा हो जाएगा, काफी कम यहाँ पर दिखाई देता है। Very good Pradyum, very good Govind, Lokesh very good, Mukesh बहुत बढ़िया, लवकुश का आंसर भी बहुत अच्छा है, अमन बहुत बढ़िया। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है ब्रिज किशोर, आगे देखेंगे which is not a part of human blood. अगर हम बात करें तो इनमें से कौन सा ऐसा है जो मानव रक्त का हिस्सा नहीं है, मानव रक्त का हिस्सा नहीं है। ये तो चुटकी बजाते कर दोगे बच्चों आप लोग, है ना, चुटकी बजाते हुए कर दोगे। बताओ फटाफट से कौन सा आंसर सही होगा। आंसर यहाँ पर हो जाएगा पेप्सिन। क्या आंसर हो जाएगा बच्चा? पेप्सिन यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। Very good Sachin. तो अगर आप यहाँ पे पेप्सिन के बारे में बात करते हैं तो ये तो एक एंजाइम होता है, और कैसा एंजाइम होता है, जो डिफरेंट तरह के प्रोटीन्स को डाइजेस्ट करने के लिए यूज किया जाता है। Very good Nitesh. अब हम यहाँ पर जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नितेश का आंसर भी ठीक है, नीलेश का आंसर भी ठीक है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड अंजनी, अमन बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चले अब हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं, ठीक है देवदत्त, वेरी गुड। अब हम यहाँ पर जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Who coined the term cell? Cell शब्द की अगर हम बात करें तो सेल शब्द किसने यहाँ पर गढ़ा था? सेल शब्द की अगर आप बात करें तो सेल शब्द किसने यहाँ पर दिया था? ठीक है Lavkush, thank you so much बेटा। चलो अब जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर सेवनटीन्थ का कौन सा आंसर आप लोगों का बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। तो बच्चों जो सेल था, सेल क्या था? सेल सबसे पहले किसने देखा? तो आपको बताना है कि रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले सेल को देखा, लेकिन वह सेल कैसी थी बच्चों? हमेशा ध्यान रखना कि वह तो नॉन लिविंग थी, यानी कि निर्जीव सेल इन्होंने देखा। क्योंकि इन्होंने क्या काम किया कि जो भी इन्होंने पेड़ पौधा लिया, इसमें जो बार्क होती है, बार्क यानी कि जो यहाँ पर छाल होती है, उसको उन्होंने देखा, ठीक है। उसके अंदर इनको क्या दिखाई दिया? हनी बी का हाइव, यानी कि हनी बी का जो छत्ता होता है, मधुमक्खी का जो छत्ता होता है, वैसे ही स्ट्रक्चर इनको यहाँ पर दिखाई दिया और खाली जगह इस तरह से उनको यहाँ पर दिखाई दी। खाली जगह के लिए क्या वर्ड यूज किया जाता है? सैला शब्द का यूज किया जाता है। तो इसीलिए इन्होंने क्या नाम रख दिया यहाँ पर? सेल नाम यहाँ पर रख दिया, राइट। पर यहाँ पर एक दूसरा क्वेश्चन और पूछा जाता है, जैसे कि अभी मैंने यहाँ पे अभी जस्ट एक बजे से जो मेरी क्लास थी एप्लीकेशन की, फ्री लाइव सेशन होता है बेटा, आप लोग भी आ सकते हैं, ठीक है अनीता, thank you. तो अगर आप वहां पर बात करो तो वहां पर मैंने पढ़ाया था कि लिविंग सेल सबसे पहले किसने देखी, तो अब आपको आंसर करना है कि लिवेनहॉक थे जिन्होंने सबसे पहले लिविंग सेल देखी, ठीक है। तो इस चीज को आप लोग नोट कर लीजिए।
ओके बच्चों, तो अगर हम यहाँ पे बात कर रहे हैं तो जो सेल सबसे पहले किसने खोजा? रॉबर्ट हुक ने। सेल सबसे पहले किसने देखा? रॉबर्ट हुक ने। ठीक, सेल नाम किसने दिया? रॉबर्ट हुक ने। लेकिन अगर वहां पे वह जैसे ही पूछ ले कि लिविंग सेल किसने सबसे पहले देखा, जीवित सेल उन्होंने सबसे पहले किसने देखा, तो आप लोग को यहाँ पर क्या बताना है? आपको यह बताना है कि कि जो साइंटिस्ट है उनका नाम है लिविन हॉक। ठीक है, क्लियर है? अच्छा सुनील, कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम से बड़ा कर देंगे, परेशान मत हो। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। ठीक है, ठीक है अनिकेत, बहुत बढ़िया है, प्रैक्टिस सेशन जारी रखिए आप अपना। आगे हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। The human body temperature is regulated by, अगर हम यहाँ पर बात करें तो मानव शरीर का जो तापमान है, जो टेम्परेचर है, उसको रेगुलेट कौन करता है? साइंस सेवन पर क्लास क्यों नहीं लेते हो ma'am ji? Shubham Kumar, daily class होती है बेटा, डेली क्लास होती है, साइंस सेवन पे डेली क्लास होती है आपकी। ठीक है, सेवन पी एम आपकी थ्योरी होती है, टेन पी एम मेरी जो क्लास होगी वह प्रैक्टिस सेशन होती है, डेली होती है। ठीक है, बीके बीके नमस्ते, सभी को नमस्ते। चलिए जल्दी से आंसर करेंगे बच्चों। यहाँ पर कौन सा आंसर आप लोगों का एटीन्थ का बिल्कुल ठीक हो जाएगा? आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा बच्चों? ब्लड यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, है ना। थोड़ा स्ट्रेंज है बट सही है, क्योंकि ब्लड जो होता है वह हमारी बॉडी में टेम्परेचर को रेगुलेट करता है, नियंत्रित करता है, और साथ में ही यह ऑक्सीजन को हमारे लंग्स तक लेकर के जाता है और पूरी बॉडी तक लेकर के जाता है, और जो ऑक्सीजन होता है उसको यह लंग से वापस लेकर के आता है और पूरी बॉडी में यह फैलाने का काम यहाँ पर करता है। ठीक है बच्चों, चलो अब हम यहाँ पर जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और जल्दी से आप लोग को इसका आंसर करके यहाँ पर बताना है। नेक्स्ट है यहाँ पे the structure in cells which contain light absorbing pigment is called. ये तो बहुत बढ़िया आंसर है, इसका फटाफट से बताइए। ठीक है संगम नमस्ते, जल्दी से बताना है। देवदत्त, प्रभाकर, कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा? ठीक है शुभम, डेली क्लास में आओ बेटा आप। ठीक है चलो, और जल्दी से आंसर करेंगे। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? क्लोरोप्लास्ट आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इसका क्या मतलब हो गया कि जो भी आपका प्लांट है या कुछ एनिमल्स हैं जैसे कि यूग्लीना, उनके अंदर आप देखते हो तो कि वो सभी फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस करते हैं, और फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस के लिए सबसे क्या जरूरी है? एक ऐसा पिगमेंट, एक ऐसा रंजक, एक ऐसा वर्णक जो कि सौर ऊर्जा को कैप्चर कर सके, और वह काम कौन करता है? क्लोरोफिल करता है। और क्लोरोफिल कहाँ पर भरा हुआ होता है? तो जो क्लोरोफिल होता है मुकेश, वह भरा होता है क्लोरोप्लास्ट के अंदर। ठीक है, एक बच्चों सुनो, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, यहाँ पे ना थोड़ी सी गड़बड़ी हो गई है, थोड़ी सी गड़बड़ी हो गई। क्लोरोप्लास्ट ये लिखा है, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट ये लिखा है, वो क्रोमोप्लास्ट है। बच्चों आंसर की अगर हम यहाँ पे बात करेंगे, आंसर सी होगा। ठीक है, वेरी गुड अंजलि। तो बच्चों वो गलती से लग गया था नीचे की तरफ, आप लोग लिख लीजिए यहाँ पर कि क्लोरोप्लास्ट ऊपर की तरफ है, तो क्लोरोप्लास्ट ही यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, चलो अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है the liquid portion of the blood is called as. अगर हम यहाँ पे बात करें तो रक्त का जो तरल भाग होता है उसको क्या यहाँ पर कहा जाता है। चलिए जल्दी से आंसर करना है, कौन सा आंसर आप लोगों का यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, बताइए फटाफट से बच्चों, कौन सा आंसर आप लोगों का यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। नहीं नहीं, कंफ्यूजन वाली बात नहीं है, मेरे से नीचे लग गया था टिक, है ना, ऑपरेट करने पे इशू हो जाता है कई बार। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, सी आंसर ही सही होगा बच्चों। अब यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, लिक्विड प्ला, प्लाज्मा, ठीक है, क्या हो जाएगा, प्लाज्मा यहाँ पर बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। वेरी गुड, ठीक है। तो राजपूत लॉयंस फैमिलीज बिल्कुल सही आंसर है। लोकेश, संगम, अमन, सभी का आंसर बहुत अच्छा आ रहा है। इसी टाइम पे क्लास होती है क्या? हाँ बेटा, इसी टाइम पे होती है, और क्लास के लास्ट में मैं आप लोगों को टाइम टेबल बता दूंगी कि कहाँ कहाँ पर कितने बजे मेरी क्लास होती है, ठीक है। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं। तो ये जो प्लाज्मा का जो कंटेंट होता है वह यह पूरे ब्लड का लगभग पचपन परसेंट होता है और बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Chlorophyll in plant cells is found in. अगर आप यहाँ पर पादप कोशिका के बारे में बात कर रहे हैं और उसमें आप देख रहे हो कि जो क्लोरोफिल है वह कहाँ पर पाया जाता है, वह कहाँ पर पाया जाता है। चलिए बच्चों जल्दी से आंसर करेंगे आप लोग यहाँ पर, कौन सा आंसर आप लोगों का बिल्कुल सही हो जाएगा। तो बच्चों <laughs> ठीक है प्रद्युम्न, आंसर की अगर आप यहाँ पे बात कर रहे हैं तो आंसर क्या होगा, क्लोरोप्लास्ट। अभी जस्ट मैंने आपको बताया था ना कि क्लोरोप्लास्ट के अंदर ही क्लोरोफिल यहाँ पर भरा हुआ होता है। अब हम यहाँ पर जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। The colour of the blood is red due to the presence of. ये तो आप बिल्कुल फटाफट से कर लेंगे कि भाई जो आपका ब्लड का कलर जो है वह लाल रंग का क्यों होता है, लाल रंग का क्यों होता है। चलिए चलिए आंसर करेंगे यहाँ पर, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों आंसर की अगर हम यहाँ पे बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा, हीमोग्लोबिन। तो फटाफट से नोट कर लेंगे कि आंसर क्या हो जाएगा, हीमोग्लोबिन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर तुरंत ही आपका क्वेश्चन बनता है कि भाई ये जो हीमोग्लोबिन होता है यह कहाँ पर पाया जाता है। तो आपको आंसर करना है कि अगर आप यहाँ पर अपनी आर बी सी को देखते हो, किसको देखते हो बेटा, आर बी सी यानी कि लाल रक्त कणिकाओं को अगर आप यहाँ पर देखते हो तो लाल रक्त कणिकाओं के ऊपर यानी इसका जो आवरण होता है, इसका जो मेम्ब्रेन होता है, यहाँ पर कुछ प्रोटीन्स चिपके हुए होते हैं और यही जो प्रोटीन होते हैं उनको क्या कहा जाता है, हीमोग्लोबिन कहा जाता है। हीमोग्लोबिन दो तरह की चीजों से मिलकर बना होता है कि बेसिकली यह होता क्या है, तो आपको बताना है बच्चों कि यह होता है प्रोटीन। यह क्या होता है, प्रोटीन। लेकिन इस प्रोटीन में क्या जुड़ा हुआ होता है, आयरन जुड़ा हुआ होता है, लौह तत्व यहाँ पर जुड़ा हुआ होता है, समझ गए। तो इसीलिए यह लाल कलर का दिखाई देता है। तो जहां पे भी लोहा होगा वो लाल कलर का यहाँ पर दिखाई देता है। ओके, अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और जल्दी से इसका आंसर करेंगे कि which organelle is known as the power house of the cell. अगर हम यहाँ पे बात करें तो ऐसा कौन सा कोशिकांग है कोशिका के अंदर जिसको हम पावर हाउस के रूप में यहाँ पर जानते हैं। चलिए चलिए से बता दीजिए। वेरी गुड लोकेश, बहुत बढ़िया, वेरी गुड।
चलो बच्चों जल्दी से आंसर करेंगे, कौन सा आंसर सही हो जाएगा। और जितने भी स्टूडेंट आए हैं एक बार इस सेशन को लाइक कर दीजिए बेटा, जल्दी से इस सेशन को यहाँ पर लाइक कर दीजिए, ठीक है। और जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, साइंस सेवन को सब्सक्राइब कर लीजिए और डेली क्लास में आइए। आंसर क्या हो जाएगा? Mitochondria, very good. तो अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो माइटोकॉन्ड्रिया यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ये क्या काम करता है? ये काम करता है इंटरनल रिस्पायरेशन का, ठीक है, यानी कि इंट्रासेलुलर रिस्पायरेशन, अंतःकोशिकीय श्वसन का यह कार्य यहाँ पर करता है। और ए टी पी के रूप में यह क्या करेगा, आप बताएंगे कि एनर्जी बनाने का काम यहाँ पर करता है। ए टी पी की फुल फॉर्म क्या होती है बच्चों? Very good Shahid. A T P की फुल फॉर्म क्या होती है बच्चों? तो आपको बताना है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। चलो अब हम यहाँ पर जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि बेरिलियम सल्फेट किसके कारण पानी में कम घुलनशील होता है। चलो जल्दी से बताना है यहाँ पर कि beryllium sulphate is less soluble in water due to. चलो जल्दी से आंसर कर देना है यहाँ पर, ठीक है। आज इसके बारे में बात करते हैं, ठीक है, ठीक है, डेफिनेटली। चलो बच्चों जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पे ट्वेंटी फोर्थ का कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, बताइए फटाफट से बच्चों। आंसर की अगर हम यहाँ पे बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा? A answer. तो जो भी आपका बेरियम सल्फेट होता है वह वाटर में ज्यादा घुलनशील नहीं होता है, ठीक है। क्यों घुलनशील नहीं होता है? Because of the high inflammable energy. तो अगर आप यहाँ पर सल्फेट्स के बारे में बात करते हैं तो वो कि, किसी का भी सल्फेट हो, मतलब मोस्टली अगर आप देखते हो लेड का, मरकरी का, बेरियम का, कैल्शियम का, तो इसके जो सल्फेट होते हैं वह वाटर में अच्छे से बहुत जल्दी घुल नहीं पाते हैं, अघुलित होते हैं, ठीक है। बाकी और जो दूसरे मेटल के जो सल्फेट होते हैं वो पानी में बहुत जल्दी से घुल जाते हैं। क्लियर है बच्चों? चलो ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया, लेड, मरकरी, बेरियम, कैल्शियम, इनके सल्फेट पानी में अघुलनशील होते हैं, ज्यादा अच्छे से घुल नहीं पाते हैं। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका यहाँ पर कि elements increases the absorption of the water and calcium in plants, यानी कि ऐसा कौन सा तत्व है जो पौधों में पानी और कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ाने के लिए कार्य यहाँ पर करता है। ठीक है संजना, नमस्ते बेटा। हाँ डेली क्लास चलती है बेटा नितेश, यहाँ पर दो बज के पंद्रह मिनट पे, यहाँ पर, ठीक है, दो बज के पंद्रह मिनट पर डेली मेरी क्लास चलती है और आप लोग जुड़ सकते हैं। केवल संडे को छुट्टी लेती हूँ मैं, ठीक है, तो इस बार मैं संडे को छुट्टी लूंगी, पर आप लोगों को जरूर आना है, ठीक है बच्चों। चलो चलिए से बताएंगे यहाँ पर। Ma'am ji is a cell membrane present in R B C? Yes बच्चा, बिल्कुल होती है, बिल्कुल होती है, ठीक है। चलो अब जल्दी से बताएंगे ट्वेंटी फिफ्थ का कौन सा आंसर सही हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? बी आंसर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, बोरोन। तो फटाफट से नोट कर लेंगे कि boron increases the absorption of the water and calcium in the plants, यानी कि जो बोरोन होता है वह पौधे के अंदर पानी और कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ाता है और साथ में जो कुछ भी मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है पौधे के अंदर, उपापचयन की जो प्रक्रिया होती है उसको भी बढ़ाने का काम वह यहाँ पर कम करता है।
नहीं नहीं शुभेंदु, अभी नहीं किया है बेटा, बहुत क्लासेस रहती हैं तो नहीं कर पाते हैं टाइम से खाना, लेकिन अभी आपकी क्लास के बाद जरूर खा लूंगी। Okay, thank you so much बच्चों, इतना ख्याल रखते हो तुम तुम सभी लोग बहुत प्यारे हो सच में। चले अब हम यहाँ पर बात करेंगे the the method the best method to determine the age of the tree is. अगर हम यहाँ पर बात करें तो आपसे यह पूछ रहा है बेटा आर बी सी में मेम्ब्रेन होता है बच्चों। देखो जैसे श्रीकांत ने यहाँ पे पूछा कि मैम आर बी सी में न्यूक्लियस नहीं होता है ना, नहीं देखो आर बी सी में न्यूक्लियस नहीं होता, न्यूक्लियस अलग चीज है, मेम्ब्रेन बिल्कुल अलग चीज है बच्चा। अगर आप सेल के बारे में बात करें तो कोई भी सेल की जो बाउंड्री लाइन होती है ना उसको मेम्ब्रेन कहा जाता है, झिल्ली कहा जाता है, वो सब में पाई जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर आप बात करोगे यहाँ पर कि कोई सेल है उसमें न्यूक्लियस है क्या या नहीं है, तो आर बी सी में न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है। इनिशियल फेज में पाया जाता है पर वो मैच्योर हो जाता है तो नहीं पाया जाता है, नहीं पाया जाता है, ठीक है। तो आर बी सी में न्यूक्लियस नहीं पाया जाता लेकिन मेम्ब्रेन तो पाया जाएगा, ठीक है। तो दोनों में अंतर होता है। चलो बच्चों अब जल्दी से आंसर करेंगे छब्बीस का कौन सा आंसर हो जाएगा? आंसर यहाँ पर हो जाएगा सी आंसर। क्या हो जाएगा आंसर बच्चों यहाँ पर? C answer. तो भाई एज नापने की यहाँ पे जो सबसे अच्छी विधि है वह काउंटिंग ग्रोथ रिंग्स। तो ग्रोथ रिंग्स की अगर आप बात करो तो कोई भी पेड़ है अगर आप उसको वर्टिकली काटते हो है ना, तो इस तरीके से आपको एक बड़ा सा पेड़ का इस तरीके से राउंड सा गोल सा टुकड़ा सा आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप देखना इस तरीके से रिंग सा बना हुआ होता है ना, एक डार्क एक लाइट, एक डार्क एक लाइट, ऐसे करके यहाँ पर आप देखोगे कि बहुत सारे आपको रिंग्स यहाँ पर दिखाई देते हैं। वो जो रिंग्स होते हैं वह क्या है? तो बच्चों वह है कैम्बियम। वह कैम्बियम से बना होता है और हर साल एक लाइट और एक डार्क का कॉम्बिनेशन का एक रिंग आपको बनता हुआ दिखाई देता है। और ये सभी वेस्कुलर टिश्यूज में दिखाई देते हैं, यानी कि जिनके पास जाइलम और फ्लोएम होता है उसी के अंदर यह काफी ज्यादा देखा जाता है और फिर उन्हीं को गिना जाता है और गिनने के बाद हम बता देते हैं कि उसकी एज क्या है, ठीक है। डेंड्रोक्रोनोलॉजी कहते हैं। बहुत बढ़िया लोकेश, बहुत अच्छा याद है आपको, चलो ठीक है, मैंने पढ़ाया था है ना सभी बच्चों को। तो हाँ एक चीज और बता देती हूँ कि जो बच्चे मुझसे पढ़ना चाहते हैं वो सभी मुझसे साइंस हेवन चैनल पर जुड़ सकते हैं, ठीक है बच्चों। यहाँ पर मैं आपको थ्योरी पढ़ाती हूँ, आराम से आराम से थ्योरी पढ़ाती हूँ और बहुत ही अच्छे से सबको समझ आता है। चलिए अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि which is abundant in the gobar gas. अगर हम यहाँ पर बात करें तो गोबर गैस में कौन क्या यहाँ पर प्रचुर मात्रा में देखा जाता है। चलो ठीक है मुकेश, जल्दी से आंसर करना है यहाँ पे ट्वेंटी सेवन्थ का कौन सा आंसर आप लोगों का बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। तो बच्चों आंसर की अगर हम यहाँ पे बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा, मीथेन गैस वहां पर सबसे ज्यादा पाया जाता है। वेरी गुड लवकुश, बहुत बढ़िया सूरज। तो अगर आप बात करें तो मीथेन गैस यहाँ पर सबसे ज्यादा पाया जाता है। तो आपको पता है कि गोबर गैस को ही हम यहाँ पर बायोगैस भी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? बायोगैस भी हम इसको यहाँ पर कहते हैं, ठीक है। तो ऑर्गेनिक कंपाउंड से मिलकर के बनता है, जैसे कि गोबर डाल दिया, पेड़ पौधों को डाल दिया, है ना, घर का जो भी वेस्ट मटेरियल है, लाइक किचन वेस्ट मटेरियल है, किचन से जो कुछ भी निकल रहा है सामान उसको डाल दिया है ना, तो वो वो सब का यूज़ किया जाता है। और फिर इसको कंबशन यहाँ पर मतलब बहुत ज़्यादा हाई प्रेशर होता है, ऑक्सीजन की कमी होती है, एनएरोबिक बैक्टीरियाज होते हैं, वो बहुत ज़्यादा मात्रा में मीथेन गैस निकालती है, फिर उसको हम ईंधन की तरह भी यूज कर सकते हैं बायोगैस को। मीथेन और कार, कार्बन मोनोऑक्साइड दोनों मुख्य गैस गैसेस हैं, लेकिन मीथेन ज्यादा होती है बच्चों, ठीक है। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है यहाँ पर who invented electron microscope. अगर हम यहाँ पे बात करें तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का आविष्कार किसने यहाँ पर किया था, ठीक है ठीक है ठीक है अनीता, जल्दी से बताना है, ठीक है। Brij Kishore very good, marsh gases भी कहते हैं, वेरी गुड। चलो जल्दी से आंसर करेंगे। आंसर की अगर आप यहाँ पे बात करते हो तो आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर ए आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो अगर आप यहाँ पे नोल और रुस्का के बारे में बात करते हैं तो इन्होंने ही सबसे पहले इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का यहाँ पर आविष्कार किया था। अब ध्यान रखना, माइक्रोस्कोप नहीं पूछ रहा है, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप यहाँ पर पूछ रहा है, ठीक है, क्लियर है। क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की एक तेज गति से पहुंचने वाली बीम डाली जाती है, रोशनी का जो स्रोत होता है वो इलेक्ट्रॉन, त्वरित इलेक्ट्रॉन के बीम के रूप में यहाँ पर होता है, ठीक है। और ये जैसे वायरसेस हैं, है ना, वायरसेस कैसे हैं, क्या हैं, कैसे आपकी बॉडी को डैमेज करे, सारी चीज़ें आपकी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से ही देखी जाती हैं। अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं, ठीक है, राजपूत लॉयंस, ओके। तो बच्चों ध्यान रखना है, यहाँ पे बात हो रही है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, ओके बच्चों। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और जल्दी से आपको आंसर करना है। In which of the following medium speed of the sound is maximum. अगर हम बात करें तो निम्नलिखित में से किस में ध्वनि की गति अधिकतम होती है, ठीक है सूरज, ओके लोकेश, चलो बच्चों जल्दी से आंसर करेंगे। कौन सा आंसर आप लोगों का बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। तो बच्चों आंसर की अगर आप यहाँ पे बात करते हो तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर ग्लास, यानी कि कांच यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो फटाफट से आप यहाँ पे नोट कर लीजिए कि आंसर जो हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, यहाँ पर आप बताएंगे कि ग्लास यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो जो भी हमारे पास सॉलिड सब्सटेंसेस होंगे, ठीक है, तो उनमें आप देखोगे कि जो साउंड है वो बहुत तेजी से जाता हुआ दिखाई देगा। और यहीं पे अगर मैं आपसे पूछूं कि सबसे कम किस में होगा, सबसे कम किस में होगा, तो बच्चों सभी यहाँ पे कहते हैं कि सबसे कम तो वैक्यूम में, निर्वात में होता है। नहीं, वो बिल्कुल गलत है। आपको बताना है कि एयर में सबसे कम होता है, क्योंकि अगर हम बात करते हैं यहाँ पर किसके बारे में, वैक्यूम के बारे में, तो वैक्यूम में तो होता ही नहीं है, ध्वनि जाएगी ही नहीं, ठीक है बच्चों। चलो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और जल्दी से आप लोग को यहाँ पर आंसर करके बताना है कौन सा आंसर सही होगा कि which one of the following is used for the sun glasses. अगर आप नॉर्मली सन ग्लासेस लगाते हो ना, वही धूप वाला चश्मा है, काला चश्मा जो तुम लगाते हो, ठीक है, नहीं नहीं अंधे वाला नहीं बेटा, जो दिव्यांग होते हैं वो तो अपनी आंखों को और डैमेज से बचाने के लिए करते हैं, वैसा वाला नहीं, जो आप स्टाइल मारने के लिए जो आप लगाते हो सनग्लासेस, उसके बारे में बात हो रही है। तो चलिए चलिए आंसर करेंगे यहाँ पर कि वो जो सन ग्लासेस होती हैं वह किससे यहाँ पर बनाई जाती हैं, और आंसर क्या हो जाएगा बच्चों यहाँ पे, क्रुक्स ग्लास। क्या हो जाएगा यहाँ पर, क्रुक्स ग्लास। तो फटाफट से आप यहाँ पे नोट कर लीजिए, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, सी आंसर आप लोगों का बिल्कुल यहाँ पर सही होगा। जो पायरेक्स ग्लास कह रहे हैं गलत है, आंसर क्या होगा बच्चों यहाँ पे, क्रुक्स ग्लास यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। अब हम यहाँ पर जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि which of the following metal is a good conductor of electricity. अगर हम यहाँ पे बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सी धातु विद्युत की बहुत ही अच्छे से सुचालक है। चलिए, तो dry air, paper, kerosene, graphite. चलो बच्चों जल्दी से आंसर करेंगे, कौन सा आंसर सही हो जाएगा, फटाफट से बताइए। आंसर की अगर आप यहाँ पे बात करते हैं तो ग्रेफाइट जो है वह आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो अगर आप यहाँ पे बात करते हैं तो इलेक्ट्रिसिटी क्या है, motion of the electric charge in a medium, यानी कि किसी भी माध्यम में विद्युत आवेश का एक जगह से दूसरी जगह गतिमान होना क्या कहलाता है यहाँ पर, आप बताएंगे कि उसी को ही हम यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि सुचालक कह रहे हैं, ठीक है। तो आंसर की अगर हम यहाँ पे बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा, ग्रेफाइट, है ना। ग्रेफाइट के अलावा अगर आप कॉपर के बारे में बात करते हैं तो that is the best, ठीक है। सिल्वर वो भी बहुत ही बेस्ट है। आगे हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि clear nights are colder than cloudy nights because of. बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, चलो जल्दी से आंसर करेंगे। वेरी गुड शुभम, मुकेश राजपूत बहुत बढ़िया, और लोकेश और चंचला कुमारी वेरी गुड, शांतनु, संजना, सभी का आंसर बहुत अच्छा आ रहा है। ब्रिज का भी आंसर बहुत अच्छा है, लोकेश बहुत बढ़िया। फटाफट से आंसर करेंगे बच्चों इसका कि साफ रातें ठंडी होती हैं, लेकिन अगर आप क्लाउडी नाइट्स के बारे में बात करें यानी कि बदली वाली जो रात होती है वह कैसी होती है, वो थोड़ी सी अपेक्षाकृत थोड़ी सी गर्म होती है। तो चलो बच्चों जल्दी से आंसर करेंगे, कौन सा आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा और आंसर यहाँ पर क्या होना चाहिए बच्चों, आंसर जो हो जाएगा वो होगा यहाँ पे सोलर रेडिएशन, है ना। तो फटाफट से आप यहाँ पे नोट कर लेंगे, विकिरण की वजह से, सोलर रेडिएशन की वजह से। तो clear nights are colder than cloudy nights because of the solar radiation. तो in cloudy nights radiation reflected back by the earth get trapped in the clouds and come back to the earth which increases temperature. इसका मतलब क्या होता है कि जब बदली वाली रातें होती हैं, बादल आया हुआ है, तो जो पृथ्वी जो होती है, जो उसने एब्जॉर्ब किया है जो भी रेडिएशंस, जो भी विकिरण, वो पृथ्वी द्वारा परावर्तित जो विकिरण होती है वो बादलों में ही फंस जाती है और फिर बादलों से वापस वह पृथ्वी में फिर से आ जाती है और यही जो फिनोमिनन है, यही जो प्रक्रिया है बार बार चलने लगती है और इसी वजह से क्या हो जाता है यहाँ पर तापमान काफ़ी बढ़ जाता है। जैसे आपने देखा होगा कि जब हम जब भी, भी मैं आप लोगों को ग्रीन हाउस इफेक्ट पढ़ाती हूँ तो सेम यही चीज़ तो बताती हूँ, है ना। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि सूर्य की जो विकिरण है, ठीक है, तो वो बार बार क्या हो रही है, लौट करके पृथ्वी पर पड़ रही है और इसी वजह से आप देखेंगे कि जो टेम्परेचर है वह यहाँ पर ज्यादा बढ़ गया है। क्लियर बच्चों? चलो अब हम यहाँ पर जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और जल्दी से आप लोग को आंसर करना है कि sulphuric acid is stored in which type of the vessel. अगर आप सल्फ्यूरिक एसिड के बारे में बात करते हैं, ठीक है, हाँ ठीक है लोकेश, खा लूंगी खाना बच्चा मैं, आप लोग को बस पढ़ाना, एक मिनट का और समय मुझे दे दो, ठीक है, ठीक है, वेरी गुड शुभम, ठीक है संजना, सूरज, अंजलि, बहुत बढ़िया, गोविंद, बस खत्म होने वाला है, दो दो तीन क्वेश्चन और है फिर मैं खत्म कर दूंगी। चलो ठीक है राजपूत लॉयंस, बताओ बच्चा कौन सा आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा थर्टी थ्री का, जल्दी से बता दीजिए कौन सा आंसर हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा बच्चों यहाँ पर, सी आंसर आपका बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा कि sulphuric acid is stored in which type of the vessel, आपको बताना है ग्लास वेसल, ठीक है, ग्लास वेसल में इसको स्टोर किया जाता है। अगर आप सल्फ्यूरिक एसिड के बारे में बात करते हैं तो इसको विट्रियोल भी यहाँ पर कहा जाता है क्योंकि यह सल्फर, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन तीनों से मिलकर के बना हुआ होता है। कलरलेस होता है, ऑर्डरलेस होता है, पानी में यह घुल जाता है बहुत आसानी से, लेकिन इसको हम किसके अंदर रखते हैं, कांच के बर्तन के अंदर हम इसको रखते हैं। अब हम यहाँ पर जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि which of the following metal is commonly used in galvanization of iron and steel. चलिए जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर कौन सा आंसर सही हो जाएगा बच्चों, फटाफट से बताइए। कोई बात नहीं प्रद्युम्न, चलो जल्दी से बताना है यहाँ पर कि which of the following metal is commonly used in galvanization of iron and steel. अगर आप यहाँ पे बात करो तो लोहा और इस्पात के गैल्वेनीकरण के लिए निम्नलिखित में से किस धातु का उपयोग किया जाता है। वेरी गुड गोपाल, बहुत बढ़िया Pradyum, very good Shubham Kumar, very good Sachin, very good, बहुत बढ़िया आंसर है आपका, वेरी गुड चंचला। आंसर की अगर आप यहाँ पे बात कर रहे हैं तो आंसर क्या होगा, ए आंसर आपका बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। तो अगर आप यहाँ पर देखें तो थर्टी फोर्थ का जो आंसर है वह क्या होगा, ए आंसर, ठीक है। तो जिंक को गैल्वेनाइजेशन, क्या होता है गैल्वेनाइजेशन कि भाई कोई भी एक मेटल है उसके ऊपर किसी दूसरे मेटल की क्या कर दी है, परत चढ़ा दी जा रही है, है ना, तो उसी को क्या कहा जाता है, गैल्वेनाइजेशन। तो आयरन और स्टील को रस्टिंग से बचाने के लिए उसके ऊपर जिंक का एक कोटिंग कर दी जाती है जिसको गैल्वेनाइजेशन ऑफ आयरन कहा जाता है, ठीक है, क्लियर है बच्चों। तो जिंक का उपयोग करके ही यह किया जाता है। और आज का लास्ट क्वेश्चन, नहीं अभी तो काफी है, चलो तो ये आज का लास्ट क्वेश्चन कर देती हूँ, कोई बात नहीं, कि the nucleus of the atom consist of, अगर हम बात करें तो परमाणु के नाभिक में क्या क्या चीजें पाई जाती हैं। चलो जल्दी से आंसर कर देंगे बच्चों यहाँ पर, और ये तो आपको पता ही है आंसर क्या हो जाएगा, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन, ठीक है बच्चों, क्या हो जाएगा, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन, ओके। तो चलिए, तो आज की क्लास को बच्चों इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट क्लास में फिर से मिलते हैं कल, और फिर कुछ और स्पेशल टॉपिक्स के बाद यहाँ पर मैं आप लोगों को पूछूंगी, ठीक है। और इसके अलावा अगर आप लोग मुझसे जुड़ के पढ़ना चाहते हैं तो आप मुझे अनअकैडमी लर्निंग ऐप में भी फॉलो कर सकते हैं, और साथ में ही साइंस हेवन चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, और वहीं पर मैं थ्योरी क्लास भी करवाती हूँ, ठीक है।